आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, कुछ लोगों की जो ज़िंदगी होती है ना, आए हाय, इतने धक्के खाने को मिलते हैं कि क्या ही बोलें। कहते हैं ना, यहाँ पर चप्पलें घिस रहे हैं, वहाँ पर जा रहे हैं, वहाँ पर जा रहे हैं, लेकिन जिस हिसाब से काम पनपना चाहिए नहीं पनप पाता। जिन लोगों का भाग्य पक्ष कमज़ोर होएगा, देखो आप कितने लोग हैं, है ना, हर एक इंसान का भाग्य का जो स्वामी है, भाग्य के भाव का जो स्वामी है, वो अलग अलग है, है ना, ये फैक्ट है। तो आज आपको मैं कुछ यूनिवर्सल चीज़ें बताने जा रही हूँ जिससे टनाटन मामला हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं। और एक वास्तु टिप आपको मैं देने जा रही हूँ, है ना। मतलब अगर सामने हम गए फाइल लेकर अपनी, है ना, या सामने वाले के पास गए कि सर मैम ये मेरा ना काम करवा दो, है कि नहीं, उसने जब देखो चीज़ें रिजेक्ट करी, जब देखो चीज़ें रिजेक्ट करी, है कि नहीं। तो ऐसी क्या चीज़ वास्तु से हम इस्तेमाल करें कि वो रिजेक्ट कर ही ना पाए, और क्या होगा, हो जाएगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा के दशा। पक्की बात है, जानेंगे हम इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, बन ब्लास्टिंग था बन जाए, जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पास लोग? अब हमने क्या बात करी, अगर नौवे भाव का जो स्वामी है, अगर वो किसी भी हालात में राहु केतु शनि से प्रभावित हो जाएगा तो कहीं ना कहीं वहां पर जिस हिसाब से भाग्य पक्ष मजबूत होना चाहिए, जैसे स्मूथली काम होना चाहिए, कहीं ना कहीं जिंदगी भर तक नहीं हो पाएगा। देखो एक चीज तो मैं आपको बता दूं कि टोटल स्मूथ लाइफ, ओए होए, एकदम किसी की नहीं होती है ना। पहले ये चीज अपने दिमाग से हटा दो। हम इसको देखते हैं, हम उसको देखते हैं, अरे वाह, लेकिन हमको उनकी बैक स्टोरी नहीं पता होती कि वो लोग कहाँ से आ रहे हैं। हर एक इंसान अंबानी बनना चाहता है, हर एक इंसान वो कहते हैं ना बिल गेट बनना चाहता है, लेकिन उस बिल गेट के पीछे, उस बिल गेट के मतलब की जर्नी, उसने क्या क्या चीजें स्पिरिचुअली अपने को ग्रो किया, आपको पता है। ये वो तीन दिन के लिए इंडिया आए थे, जहां पर ध्यान का वो मतलब क्या ही बताऊं, वो तो बाद की बात है, थोड़ा आज मैं फटाफट से बात करूंगी, आज वास्तु कंसल्टेशन है काफी सारी, तो क्या कहते हैं, तो मतलब हमको बैक स्टोरी एक इंसान की नहीं पता होती है ना। तो हमने जो मैं चाहती हूँ कि आप करो, वो आप सिर्फ और सिर्फ अपनी जर्नी पे कंसंट्रेट करो बाबा। जब हम इधर देखेंगे उधर देखेंगे उधर, हाय हाय उसका तो देखो, हमको देखने का ही नहीं, क्योंकि हम अगर उसकी सक्सेस मांग रहे हैं तो क्या पता सबकॉन्शियसली हम उन, उनकी जो पेन उनको मिली होगी वो भी अट्रैक्ट कर रहे हो, ये कोई नहीं समझता है।
एक इंसान जिसका शनि असेंडेंट में है, एक इंसान जिसका दूसरे भाव में शनि है, राहु पहले घर पे, केतु सातवें भाव पे, सातवें, ये पहले घर पे केतु सातवें भाव पे, राहु कहीं ना कहीं भटकनी पीछा छोड़ेगी ही नहीं। मंगल शनि का जो कंजंक्शन है, मंगल राहु मंगल केतु चप्पले घिसवा देता है। इस कंजंक्शन का काम ही यही है। एक ड्राइवर का काम क्या है? ड्राइविंग करना। एक कुक का काम क्या है? खाना बनाना, बराबर। वैसे उनके वो जॉब्स है, तो इन कुछ कंजंक्शंस के वो जॉब ही हैं, आपको वो चीज दे दें। शनि बुध खुशियां मना के आ गए, हो हो अब तो बस ये हो गया वो हो गया वो, एकदम पाट डुल गई चीजें। कंजंक्शन ही तो है। देखो कुंडली अपनी चेक करो, अपने असेंडेंट को चेक करो, अपने सब कंजंक्शंस को चेक करो। अगर ये हालात हैं तो हंड्रेड नहीं टेन थाउजेंड परसेंट ये कंजंक्शन आपके पत्री में है। अब सबसे पहली चीज आपने क्या करना है, आपने शनिवार को दूध का दान करना है और सोमवार को सरसों के तेल का दान करना है। अब आप सोचोगे कि शाइना ना उल्टा बोल रही है, शाइना उल्टा नहीं बोल रही, वो बिल्कुल सीधा बोल रही है। इस चीज को आजमा के तो देखो, तब पता चलेगा ये जो आपकी चप्पलें घिसने वाली जो हालात है वो कैसे बदल जाएंगे। एक और जबरदस्त सी चीज आपको बताती, जो जौ का आटा होता है, जौ के आटे के अंदर गुड़ की चाशनी मिलाकर, है ना, इसकी रोटी अच्छे से बनाकर ऊपर घी से क्या लिखोगे, ओम क्षाम क्षीम रीम रूम क्रोम क्रैम फट स्वाहा। पहले ये ना जब रोटियां बना लोगे ना तो अपने सामने ये रोटी रख लेना, उसको अभिमंत्रित करना, उसको देख देख के देख देख के अपना जो आपका विजन है कि कहाँ पर आपकी बंदिश आ रही है, उस बंदिश से आपको मुक्ति पानी है। घी से बनानी है, है ना, घी से लिखोगे, घी को थोड़ा सा डिबो कर अपना लिख लो, वो आपको नहीं दिखेगा, आपको देखने की जरूरत है भी नहीं, ठीक है कि। उसके बाद जो रोटियां होंगी ये आपने गाय को खिला देनी है। वैसे आपके नॉलेज के लिए एक आपको बात बता रही हूँ, जो भी लोग मंगलिक हैं, है ना, पहले घर, चौथे घर, सातवें घर, आठवें घर, बारहवें घर में मंगल बैठा है, जैसे जो बारहवें घर का मंगल होता है उसका तो काम ही होता है कि पूरी समृद्ध परिवार के पूंजी को आग लगाने का काम करता है। जो आठवें घर का मंगल होता है उठा पटक उठा पटक, कहते हैं ना, सातवां घर अगर मैरिज का होता है तो आठवां घर होता है लाइफ आफ्टर मैरिज, है ना। तो अगर आठवें घर पे मंगल है, घर पे सुख शांति से, कहते हैं ना सुकून से जी लें, वो चीज पॉसिबिलिटी ही नहीं है। जब देखो इतना चिक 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 चिक, बाप रे बाप के क्या ही करें। चौथे घर का भी मंगल जो होता है वो जब बद होकर बैठ जाता है भाई, वो जिंदगी में, वो मैरिड लाइफ में, वो पैसों के सेंस में, वो एसेट के सेंस में चीजें पनपने नहीं देता। एक आपको आपके नॉलेज के लिए एक बात बता रही हूँ, क्योंकि आज मंगलवार है, मंगलवार ही है ना। आपने क्या करना है, जो भैंसा होता है, भैंसे को कमल ककड़ी खिलाना शुरू कर दो मंगलवार और शनिवार। आपके दो या तीन हफ्ते में मूवमेंट दिखाई ना दी क्या ही बोलूं, आपको खुद ही पता चल जाएगा। अब बड़े पते की आपको एक वास्तु टिप देने जा रही हूँ, है ना। हम सामने वाले के पास गए कि भाई मेरी ना ये फाइल लगा दो प्लीज़, अपना साइन कर दो या मेरा ये काम बनवा दो तो मेरा ये टेंडर पास हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जो भी जो भी। लेकिन जब जाते हैं वो बिल्कुल टोटल हमारी बात को काटता है, पता नहीं क्यों बेकार में चिढ़ता रहता है, हैं? मतलब जब हमारी शक्ल देखेगा तो ऐसे लगेगा पता नहीं उसको सांप ही डस गया है ना। ऐसा कई बार हालात बन जाते हैं, कोई बात नहीं। जैसे मान लो अगर वो एक इंसान वेस्ट में बैठा है, अग आप ना चुप करके अपने फ़ोन में कंपास खोल लिया करो, कभी भी जा रहे हो ना अपने फ़ोन में चुप करके कंपास खोल लिया करो। मान लो अगर वो वेस्ट में बैठा है, ठीक है, अगर आप उसके मतलब अपने लेफ्ट में, मतलब उसके साउथ ईस्ट एरिया में, जहां पर साउथ ईस्ट आ रहा है वो देख लो पट करके, दो सेकंड का तो काम है, फोन में क्या चेक कर रहे हो किसी को पता भी नहीं चलना कि आप कर क्या रहे हो। अगर तो मान लो आप उसके साउथ ईस्ट में खड़े होकर उससे बात करोगे, वो फाइल आपके मारेगा आपके मुंह पे, वो आपसे चिढ़ के बात करेगा, वो आपको डिसरिस्पेक्टफुली बात करेगा। क्यों? क्योंकि वेस्ट का जो एंटी एलिमेंट है, वेस्ट को जो जलाने वाला है वो है ही फायर एलिमेंट। स्पेस को जो जला देगी वो कौन जलाएगी? साउथ ईस्ट का एरिया। तो आपने अगर उस अधिकारी से, उस इंसान से अपने लिए फेवर मांगना है, जैसे कोई सामने भी है, है ना, सामने कहीं पर हम गए हैं, हमको है कि यार वो आज ना हमारा क्लाइंट वो एकदम डील डन कर दे हमारी, तो अगर वो वेस्ट में बैठा है, चलो मान लो, तो फिर आप किधर खड़े हो गए कि आपको पता भी ना चले और आपका काम बन जाए। आप अपने नॉर्थ में, अपने नॉर्थ में खड़े हो गए, उसके सामने के नॉर्थ में जैसे कोई टेबल पड़ी है उसको आप एक वो ही मानो, एक मतलब जैसे हम घर का एक फ्लोर प्लान मानते हैं, आप उसकी टेबल को एक फ्लोर प्लान ही मानो एक तरह का। चलो एक और एग्जांपल देती हूँ। अगर मान लो कि हम जिसके पास गए हैं कि भैया आज हमारा काम ना बनना चाहिए, आज हमारी डील डन होनी चाहिए, बस हमें कुछ नहीं पता, ठीक है। अगर वो मान लो ईस्ट में बैठा है, है ना, ईस्ट में अगर वो बैठा है तो हम किधर कहते हैं ना खड़े हो जाएंगे या अपनी कुर्सी खिसका लेंगे, पट करके वास्तु का वो कंपास फोन में खोलेंगे, चुप करके देखेंगे और अपनी कुर्सी कहाँ सरका देंगे? <laughs> साउथ में सरका देंगे। क्या समझे? अगर आप नॉर्थ में उसके खड़े हो तो वो आपकी बात को काटा मारेगा, लिख के ले लो। जैसे सामने हम कभी एक हिप्नोटिक टेक्निक भी बताती हूँ, जैसे सामने वाला है, है ना, जब देखो हम पे हावी होता रहता है, हावी होता रहता है, क्या करे तो करे क्या। आपने ना उसके इस एरिया पे देखना है और ऐसे नहीं कि ऐसे करके देखते रहो कि लोग ही पागल समझे आपको, है कि नहीं। बस जैसे नॉर्मली हम लोग बात करते हैं, है ना, तो इधर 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 देखोगे। अगर आप उसके इधर आईब्रो के बीच, ये आईब्रो के बीच में अगर आप देखते हो, वो आपके ऊपर हावी हो ही नहीं पाएगा।
ऐसे बहुत टेक्निक्स हैं, आहिस्ते आहिस्ते सारी चीज़ें बताऊंगी, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन अगर आपको वो वाली चीज़ अच्छे से समझ नहीं आई हो, है ना, क्योंकि मैंने जिस बारे में बात करी है वो एक लाइफ फोर्स एनर्जी होती है जो क्लॉकवाइज ही चलती है ना। मतलब अगर आपको ये अच्छे से समझ नहीं आया तो मुझे कमेंट में बताना, मैं आपको डिटेलिंग में पेन पेपर के साथ में प्रॉपर इस एलिमेंटल एनर्जी को समझा दूंगी, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन कुछ लोगों को तो बिल्कुल टोटल समझ आ ही गया होगा, है ना, क्योंकि वो वेस्ट के बाद में क्या आता है, नॉर्थ आता है ना। हम सब डिविजन्स को नहीं ले रहे, जैसे ईस्ट ईस्ट आता है, फिर क्या आता है, साउथ ईस्ट आता है, साउथ ईस्ट के बाद क्या आता है, साउथ आता है, साउथ के बाद क्या आता है, साउथ वेस्ट आता है। हम लोग साउथ साउथ वेस्ट और ईएससी वगैरह को इसमें नहीं ले रहे। मेरी बात आप समझे, बट डिटेलिंग में समझा दूंगी। हमारे कितने एलिमेंट होते हैं, अर्थ, वाटर, फायर, एयर और स्पेस, है ना। तो वो एक दूसरे को ये चीजें काटती हैं। जैसे स्पेस को क्या जला देती है, साउथ ईस्ट फायर जला देता है। आप समझे, मैं समझा दूंगी, कोई ऐसी बात नहीं, ठीक है। एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है, वास्तु विजिट और ऑनलाइन कंसल्टेशन भी ऑन है। अगर आपको अपनी पत्री दिखानी है तो फ्री में कंसल्टेशन मत मांगना, ये मेरा काम है, करियर है, you have to respect it. Channel को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी ज़िंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।